nagaland के ओटिंग में सिविलियन पर फायरिंग केस की जांच के लिए राज्य सरकार ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई है। आईजी लेवल के अफसर की ये कमेटी शनिवार शाम को हुए पूरे घटनाक्रम की जांच करेगी। इसके साथ ही nagaland सरकार ने फायरिंग में मारे गए तेरह लोगों के परिजनों और पांच लाख रुपए के मुआवजे का उनके लिए ऐलान किया है। साथ ही घायलों के इलाज का खर्च भी राज्य सरकार ही उठाएगी। शनिवार शाम को सुरक्षा बलों की फायरिंग में तेरह नागरिक मारे गए थे, जिसके बाद इलाके के लोगों ने असम राइफल्स के कैंप को घेर लिया, जिसमें एक जवान मारा गया। सेना ने बयान जारी करके कहा कि जवानों ने आत्मरक्षा में गोली चलाई। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ने इस घटना पर दुख जताते हुए न्याय का भरोसा दिलाया। वहीं टीएमसी आज अपना डेलीगेशन भेज रही है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।